दोफ्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यदि आप चाहते हैं अपने भूमी का सर्वे करवाना तो सर्वे में तीन ही ऐसे डोकुमेंट है जो हर जमीन माली को भढ़ना होगा सर्वे करवाने के लिए तो ये तीन जो फॉर्म है एक आपका परपतर टू है एक आपक इस फॉर्म को भढ़ने में कोई दिकत नहीं होगी मैक्समाम लोग इस फॉर्म को गलत तरीके से भढ़ते हैं सर्व के द्वारा बताया भी गया है कि लोग जो है गलत तरीके से फॉर्म बढ़कर जमा करते हैं यही गलत अगर फॉर्म आप भढ़ेंगे तो फिर जनकारी आ है कि यह ध्यान रखीगा तो पॉंप को कैसे भरना है किस कॉलूम में क्या डीटेल आपको देनी है यह समझेना है तो यह वीडियो आपके लिए प्रोपर होने वाला इससे अच्छे वीडियो आपको कहीं पूरे यूटूब पे नहीं मिलेगा यकीन मानिए बहुत ही अच्छ के लिए जो चाहते हैं अपना जमीन का सर्वे करवाना और फॉंप को बढ़ना वो समझे कि भाई फॉंप कैसे भढ़ा जाता है यह तीनों फॉंप वो समझ पाया है आईए स्किन पर चलकर पूरी जैनकारी कानुन गोसर के द्वारा आपको बतलवाने की कोसिस करवाते हैं तो वो सारा ब्योरा आपको फॉर्म 2 और 3-1 में भरके अपने दस्तावेस के साथ जो भी साक्ष है जमीन का परमान है वो सारा लगा कर अपना अधार कार लगा कर सर्वे ऑफिस में लाके जमा करना पड़ता है उसमें कुछ डिटेल है जो मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसमें क्या क्या भरना है वो डिटेल आप लोग गौर से सुन लिए फॉर्म 2 जो होता है वो एक पेज का होता है और फॉर्म 3-1 जो हता है वो दो पेज का होता है तो फॉर्म 2 भरने का तरीका यही कि उपर में आपसे डिटेल पूछेगा राजस गराम का नाम तो आप जिस नाम का दो गाउं हो सकता है तो अगर दो नाम है एक ही तरह का और अगर हम वो नाम बोलेंगे तो हो सकता है कि आपको समझ में नहीं है कि किस गाउं की बात हो रही है तो ऐसे केस में उसको पहचान करने के लिए एक नंबर दिया जाता है हर राजस गराम को एक नंबर दिया ज जो है वह वहाँ पर दर्श करना पड़ेगा आपका कौन सा अंचल है और आपका कौौन सा दिला है वह दर्श करना पड़ेगा उसके नीचे आप लोग देखते हूंगे daa 21 कोलम का tabular column रहता है लाभग arav Column होता है और हर सबसे पहला column जए वो है रैयत का नाम सही हिस्सदार का नाम एवं पिता का नाम रैयत बोलते हैं कि जो भूमी धारित करता है जो भूमी का जोतर कूर कर रहा है उस आम किसान को सर्वय के language में रैयत बोलते हैं तो रैयत अगर सिंगल है जैसे आप लोग एक आद्मी जोत रहोंगे, एक भाई जोत रहोंगे किसी जमीन को, या तो केवाला करवाए होंगे या वटवारा के आधार पर खत्यानी जमीन आपको पराप्त हुई होगी, तो एक आदमी अगर जोत रहोंगे, तो एक रहित का नाम वहाँ पर दर्ज होगा, और अगर उसी जगापर तीन भाई, चार भाई मिलके अगर उसको जोत कोर कर रहे हैं, तो सारे भाईयों का नाम वो वो करके आप दर्ज कर सकते हैं वहाँ पर, उसके बाद सबसे लास्ट में आपने पिताजी का नाम दर्ज कीजेगा, दूसरा कॉलम जो है, वो है के ब्योरा से संबंदित होता है, वो आपके पेपर पे भी लिखा रहता है, जिसको हम लोग बोलते हैं खाता नंबर, खाता नंबर का मतलब यह है, कि हर एक रहियत को जैसे आप लोग बैंक में एकाउंट खुलवाते होंगे, तो एकाउंट नंबर एक रहता है और एकाउंट नंबर के अंदर में आपके सारा ट्रैंजक्शन का डिटेल रहता है, कि कितना कितना ट्रैंजक्शन आपके एकाउंट में हुआ है, वैसे ही खतियान में एक एकाउंट नंबर मिलता है, हर एक रहियत को एक एकाउंट नंबर दिया जाता है जिसको खाता नंबर हम लोग बोलते हैं उस खाते नंबर के अंदर में जतना भी आपका प्लॉट है जतना भी खेत है वो सारा दर्ज किया रहता है एक खेत है तो एक खेत दर्ज रहेगा अगर आपके पास दस खेत है तो दस खे रहता है खाता नंबर तो वहां से देखके आपको खाता नंबर दर्ज करना है उसके बाद दूसरा कॉलम है खिसरा नंबर का मतलब हो गया कि प्लॉट का नंबर जिस प्लॉट की आप बात कर रहे हैं जिस प्लॉट का साथ चापके पास उपलब्ध है उसका प्लॉट नंबर क का मतलब यह हुआ कि कितनी भूमी है आपकी कितना डिस्मिल जमीन है या कितना कठा जमीन है आम तोर पे जो सरकारी दस्तावेज में जमीन की पैमाईश चलती है वो आपको एकर और डिस्मिल में चलती है आप गाओं घर में देखते होंगे कि आप कठा में उसको मेजरमेंट क कॉलम आता है चोहदी, चोहदी का मतलब है कि वर्तमान चोहदी, आपके पेपर पेफ हो सकता है कि उस समय की चोहदी दर्ज होगी, जो इस समय आपका पेपर बना है, जैसे खतियान की बात अगर हम करते हैं तो खतियान में 1960 में खतियान बनने का प्रोसेस चुड़ू हुआ था और 67 68 में जाके वो फाइनल हुआ तो 67 68 में जो आपकी चोहदी रही होगी वो खतियान पे दर्ज है या फिर आपने केवाला करवाया होगा तो जब भी केवाला करवाया होगा उस डेट में आपके चोहदी दार जो रहे होंगे उनका नाम वहाँ पर दर्ज किया होगा लेकिन वर्तमान में आपको वो चोहदी नहीं लिखना है जो आपके पेपर पे दर्ज है वो चहुद्दी लिखना है जो आपके खेत के आसपास आपके चहुद्दीदार है हो सकता है उसमें बहुत सारी चहुद्दीदार पेपर के अनुसार आपके बदल गया होंगे वर्तमान में पास साल छे साल अगर पुराना पेपर आपका होगा तो वरतमान में हो सकता कोई नए के वाला दार आ गया होंगे तो आपके चोहदीदार बदल गया होंगे तो ऐसी इस्तिती में आपको उस नए चोहदी के हिसाब से जो आपके चोहदीदार हैं वो वहाँ पर दर्ज करना है उसके बाद आता है किस्म जमीन किस्म जमीन का मतलब हो गया है कि आप जमीन का उप्योग किस तरह से कर रहे है उस पे क्या बना हुआ है या क्या किस चीज के लिए उप्योग कर रहे है वो वहाँ पर दर्ज किया जाएगा जैसे आप लोग देखते होंगे कि किसी जमीन पे घर बना दिया गया है तो वह ऐसी जमीन को हम लोग घरारी की जमीन बोलते हैं तो अगर किसी जमीन पे घर बना हुआ है तो किसम जमीन में आप लिख दिये घरारी की भूमी या फिर वहाँ पर आप मकान मैसाहन भी दर्च कर सकते हैं मकान में साहन का मतलब भी वही हुआ कि वहाँ पर घर बना हुआ है उसके बाद बहुत साही लोग होते हैं जो जमीन पे खेती बारी करते हैं तो अगर खेती की कोई जमीन है तो वहाँ पे किर्सी वाली भूमी लिख दीजे या किर्सित भूमी लिख दीजे या खेती की भूमी लिख सकते हैं बहुत साइज जगा पे आप देखते होंगे कि जमीन पे अपने लोग गाची वगरा लगाते हैं पेर पौधा लगाते हैं आम का पेर हो गया लीची का पेर हो गया इस तरह का बहुत सारा पेर लगाते हैं तो ऐसा अगर कोई इस्थिती है तो आप उसको किसम जमीन में बागीचा या गाची लिख सकते हैं। बहुत सवरे लोगों को देखते होंगे कि अपनी जमीन में पोखर वगर खनवाते हैं, मचली पारलन करते हैं, शौकिया, तो वहाँ पोखर खनवा लेते हैं। तो अगर वैसा कोई बना हुआ है, पोखर है, तालाब है, तो वहाँ पर किसम जमीन में आप पोखर या तालाब दर्च कर सकते हैं। तो कहने का मतलब यही है, कि आपका जमीन का उपयोग जिस तरह से हो रहा है, वो उपयोग के हिसाब से उसका वरिफिकेशन आप वहाँ पर दर्च कर सकते हैं। उसका अगला कॉलम जो होता है, वो होता है लगान का, लगान और इसके बाद का कॉलम हैं जमानदी, लगान और जमानदी के केस में आपनों को हम क्लियर कर देना चाहते हैं, हर आमसबा में यह हम बताते हैं, कि अगर आपकी जमानदी कायम नहीं हुई हो, या आपका लगान fixation नहीं हुआ हो आपके नाम से दाखिल खायज नहीं हुआ हो तब आपको घबराने की जरूवत नहीं है सर्वे के परकरम में इसका पूरा नियम है कि आपका जो दाखिल खायज का जो नियम होता है या जो जवामन्दी काइम करने का नियम होता है सेम प्रोसेस इस सर्वे में भी है उस अनुसार उसका सत्यापन करके हम लोग आपके नाम से नया खत्यान ही बना देंगे तो आपको अलग से दाखिल खायच कराने की ज़रूरत नहीं है हर आमसबा में ये कोश्चन आता है कि सर मेरा क्यवाला है लेकिन दाखिल खायच नहीं हुआ है लगान नहीं कटवाते हैं मेरा रसीद नहीं कटता है तो हम क्या करेंगे तो वैसे इस थिती में आप लोग लगान का कॉलम या जवामन्दी का कॉलम जो है इसको खाली छोड़ सकते हैं ये कंपलसरी कॉलम नहीं है और अगर आपका लगान निर्धारन नहीं हुआ है या आपके नाम से दाखिल खायच नहीं हुआ है तब आपको घबरानी की जरूत नहीं है सर्वे के परगरम में उसका इलाज है उसका रूल है रूल के अनुसार सत्यापन होगा और सत्यापन के उपरांत अगर सही पाया जाता है तो आपके नाम से आटोमेटिक खत्यान बनने का प्रोसेस ही शुरू हो जाएगा आपके नाम से जवामन्दी अलग से कायम हो जाएगी खत्यान बनने के बाद आपको नई जावंदी कैम कराने के जरूत नहीं परेगी तो ये दो कॉलम है जिसको अगर आपके पास है तो वहाँ पर दर्श कर दीए अगर आपके पास नहीं है तो वो कॉलम आप खाली छोड़ सकते हैं उसका अगला कॉलम आता है जमीन पे दावा का अधार ये सबसे महत्पून कॉलम है पूरे फॉर्म का फॉर्म का इसलिए महत्पून कॉलम है कि इस से ही साबित होता है कि आप उस जमीन के मालिकाना हक रख सकते हैं या नहीं रख सकते हैं ये आपको परमान करना परेगा कि जमीन पर जो आप दावा किये हुए हैं जो कब्जा किये हुए हैं वो किस आधार पर कब्जा किये हुए हैं आपका उसमें हक बनता है या नहीं बनता है तो ये चीज़ आपको वहाँ पर दर्ज करना परेगा उसमें जैसे एक्जामपल के तोर पर के आपके पुरवजो के नाम की जमीन है बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनके पुरवजो के नाम की जमीन होगी पुरवजो की नाम की जमीन दो तरह से हो सकती है पहला या तो आपके पुरवजो के नाम पे खतियान दर्ज होगा तो आपको मिला होगा वो या फिर आ यानि भूमी या उत्राधिकारी, भूमी भी लिख सकते हैं. दूसरा, अगर आपके, पुरवजों के द्वारा केवाला करवाय गया jest, तो वहां पर लिख दिये पुरवजों के द्वारा करायसे प्राप्त भूमी, इससे ये सावित हो जाएगा कि आपके पुरवजों ने उसका केवाला करवाय था रेस्टी करवाय था तब आपको वो वनसज होने के नाते प्राप्त है वैसे इस्तिती में अगर आपने खुद केवाला करवाया है तो आपके नाम से वो केवाला होगा और आपके नाम से जब केवाला होगा तो वहां पे लिख दिएगा कि केवाला से प्राप्त भूमी वैसे भूमी जो आपके पुरवजों के नाम से है जैसे आपके पुरवजों के नाम से खतियान है या आपके पुरवजों के नाम से केवाला है तो इस दोनों केस में आपको वंशावली समर्पित करना परेगा वंशावली परस्तूत करना परेगा उससे ये साबित होगा कि ये आपके पूर्वष थे जिनका नाम उस पेपर में दर्ज है वो आपके पूर्वष थे और आप उनके वनसज है तो ये परमानित करने के लिए आपको वंशावली बनाने की जरूरत है और वंशावली आपको पस्तूद करना परेगा वनशावली के case में एक चीज और clear मैं कर देना चाहरा हूँ आप लोगो को कि वनशावली के case में अभी देखते होंगे लोग बहुत परेशान है कि वनशावली कैसे बनेगा कहां से बनेगा पहले सरपंच बनाते थे अब सरपंच वाले वैलिड होगा या नहीं होगा या अंचल से बना हुआ है वो वैलिड होगा या नहीं होगा तो ये सारी चीज है तो ऐसा बताते हैं आप लोगों को कि अगर जब सरकार का रूल चेंज होता है तो सरकार का रूल चेंज होने से पहले का अगर कोई परमान पत्र निर्गत है तो वो 100% वैलिड होता है और सरकार के रूल बदलने के बाद अगर कोई पुरान तरीके से कोई परमान निर्गत होता है तो वो आमानने हो जाता है तो जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि जुलाई 2023 में एक रूल आया था पंचायती राज की तरफ से कि जो पुर्व में वंचावली बनती थी वो सरपंच महोदे के द्वारा बनाये जाता था सिर्फ सरपंच महोदे अपने लेटर पैट पर बना के दे देते थे तो वो 100% माननेता होती थी लेकिन उसको चेंज करके एक नया सिस्टम लाया गया उस नया सिस्टम में ये किया गया कि सरपंच के इलावा भी कुछ लोगों को उसमें जोड़ दिया गया जोड़ने के लिए कि पहले क्या होता था कि बहुत साए लोग अगर सरपंच आपके हैं तो आप उसमें बहुत साए लोगों का नाम छिपा सकते हैं और अपने हिसाब से उस वनशावली को बनवा सकते हैं तो ऐसा बहुत सारे क्लेम सरकार की तरफ के पास गया था कि जैसे चार भाई है आप एक भाई आना ही रहता है जाके बस गया है कहीं बाहर में उसकी करम में जो वनशावली बनाते हैं उस वनशावली में उस भाई का नाम ही गाइब कर देते हैं वहाँ पर दिखाते ही नहीं हैं सरपंच आपके हित के आदमी थे तो उस समय उसको ट्रस्ट में लेके या जैसे भी करके गलत काम आपने करवा लिया या बहुत साए लोगों को सरपंच की तरफ से सरपंच महोदय की तरफ से उसमें बहुत सारी तूटियां रह जाती है बहुत सारी कमी रह जाती है बहुत सारी लोगों का गलत नाम दर्ज कर दिया जाता है या छोड़ दिया जाता है तो इसमें थोड़ा सुधार लाया जाए तो इसके लिए सरकार ने नया सिस्टम लागू किया, नया सिस्टम के तहत ये किया कि आपके ही कहों कि समाज के कुछ जन पढ़ती नी दी, या समाजिक जो लोग होते हैं, जो समाज से जुरे हुए लोग होते हैं, उनको सत्यापन करने के लिए दिया गया, कि जो वंचावली आप बना के दे रहे हैं, तो उसको एक बार अपने अस्तर से सत्यापित करवा लिया जाए, और सत्यापित करवाने के बाद आपके समाज से हट कर जो विभाग के स्टाफ होते हैं, जिसको पंचाई सचीव बोलते हैं, उस पंचाई सचीव को भी उसमें जोरा गया, कि आप भी अपने अस्तर से उसको सत्यापित कर लेंगे, और सत्यापित करने के बाद जो आपके राजस गराम पंचायत के सरपंच महुद होंगे और जो पंचायत सचीव होंगे दोनों के सन्युक थस्ताक्चर से वो वंचावली निर्गत होगी तो अभी आप लोग देखते होंगे जो वन्शावली का फॉर्म आता है उस पे सत्यापन के लिए आप लोगों को गाओं के जो आपके मुख्याजी हैं उनका साइन आपके वार्ड मिंबर जो हैं उनका साइन आपके जो गाओं के चौकिदार होते हैं उनका साइन आंगनवारी सेविक propagит जो होती है उनका साइन ये सारा साइन उस पे लगता है सब लोग उसको सतापित करते हैं उसके उपरांत आपके समाज के कोई दो ऐसे लोग कम से कम दो लोग का उसके नाम धर्ज करना है जो गवा के तौर पर ये थाबित करेंगे तो सत्यापित के उपरां पंचाय सचीव के पास जाएगा वो एक आम सूचना निर्गत करेंगे कि इनके द्वारा ये वंचावली परस्तूत किया गया है आप लोग इसको देखके सत्यापित हो लें अगर इसके कुछ ठूटी रहा जाते है या कुछ कमी रहा जाते है तो आप लोग गराम कचैडी को इसको सूचना देंगे लेकिन वंचावली बनाने का परकिरिया थोड़ा लंबा हो गया उसके लिए आप लोगो थोड़ा समय का इंतजार करना पड़ता है तो उसके लिए एक और आप्शन है जो सर्वे में आप लोगो मेरी तरफ से या विभाग की तरफ से दिया जा रहा है कि आपका जो भी वंचावली है वो आप लोग एक एफिडिफिट पर बनवा लीजिए अभी भी आप लोग जाते होंगे वंचावली बनाने के लिए तो एक एफिडिफिट का इस्तमाल होता है वो एफिडिफिट आपको बनवाना पड़ता होगा तो वैसे ही आप एफिटिफिट बनवाईए जिसका काम उस वनशावली में होगा जो पंचायद से बनता होगा और उसी का एक फोटो कॉपी सर्वे कारियाले को उपलब्द करवा दीजिए ताकि उस आधार पर उस वनशावली का जाँच हम लोग अपने अस्तर से भी आमसभा लगा कर जाँच करवा लें और जाँच करवाने के उपरां तो आपका सर्वे का काम हो जाए तो वैसे लोग जिनको समस्या हो रहा है नया वनशावली बनाने में जो नई परकिरिया है उस परकिरिया से वनशावली बनाने में तो लोगों के लिए एक option ये भी है कि आप लोग जो एफेटिफिट बनवा रहे हैं उस एफेटिफिट का फोटो काप्पी आप मेरे सिविर कारियाले में लाके जमा कर दिये form के साथ उसके आधार पर हम लोग उसका खुद से उसका सत्यापन करवाएंगे आमसभा लगा कर आपके गाउं में और सत्यापन होने के उपरांद फिर आपके नाम से नया खत्यान बनने का प्रोसेस दर्ज होगा तो अगर कोई भी जायसी जमीन जो आपके पुरवजों के नाम पर है जिनका देथ हो गया है जिनकी मिर्त्यू हो गई है तो वैसे इस्तिती में आपको वंचावली लगाना है लेकिन अगर आपके नाम पर कोई पेपर दर्ज है खत्यान या केवाला आपके नाम पर है तो फिर आपको उसमें वंचावली की जरूद नहीं परेगी उसमें वंचावली नहीं लगाना है उसके बाद बहुत सारे ऐसे भूमीन किसान आप लोगों के गाउं में ही होंगे जिनको रहने के लिए बसने के लिए घर नहीं होता है तो उनको पर्चा निर्गत किया जाता है सरकार की तरफ से अंचल की तरफ से उसमें अगर सरकारी कोई जमीन के बसा हुआ है तो बंदोबस्ती पर्चा निर्गत होती है बंदोबस्ती पर्चा अगर आपके पास है तो बंदोबस्ती पर्चा की भूमी हो जाएगे और वहाँ पर दर्जापका हो जाएगा बंदोबस्ती पर्चा से पराप्त भूमी बहुत साइर रायती जमीन को दूसरे रायत को रहने के लिए दिया जाता है जिसके लिए एंचल से वास्कित पर्चा निर्गत करवाया जाता है तो अगर वास्कित पर्चा से कोई पराप्त भूमी है आपकी तो वहाँ पर दावा के आधार में आप लिख दिये वास्कित पर्चा से पराप्त भूमी बहुत आए लोगों को देखते होंगे भूमीन किसान लोगों को कि भुदान से जमीन पराप्त होती है तो वो साख्च आप वहाँ पर दर्च कर दिए खतियानी है तो खतियानी केवाला है तो केवाला पर्चा है तो पर्चा जो भी है साख्च वहाँ पर दर्च कीजिए उसके बाद लास्ट कॉलम है जिसमें आपको अभ्युक्ति का कॉलम दिया हुआ है अभ्युक्ति का कॉलम म को फॉर्म में नहीं पूछी गई है लेकिन वो डिटेल आपको हमको देना जरूरी होता है तो वो सारा वैसा डिटेल आपको अभीक्ति कॉलम में दर्च कर देना है और एक्जामपल मैं बता दूँ कि जैसे किसी जमीन पर विवाद चल रहा है तो विवाद की स्थिति यह होत जैसे अगर कोट केस किये हुँ है तो वाद संख्याब वहाँ पर लिख दिए जो केस नंबर होता है वो केस नंबर लिख दिए किस साल में केस हुआ वो सन लिख दिए और उसकी इस्थिति अभी वरतमान में क्या है वो वरतमान इस्थिति वहाँ पर दर्च कर दिए यह बह का पर्मान आपके पास है जमीन का पेपर आपके पास है लेकिन कबजा कोई और किये हुआ है तो कबजाधाड़ी जो है उसे भी हम पेपर मागेंगे अगर वह पेपर उकलब्द करवा देता है सही पेपर सका रहता है तो उसके नाम से खाता खुलेगा अन् toughest है अपका मुवाईल नंबर है अधार कार्ड है यह सारा डिटेल आपको भड़ना है अस्ताक्षर करना है अंगूटा का निशान लगाते है अंगूटा का निशान लगाईए और यह साराक चाहिए प्रेल भरके उसके बाद आता है कि परपत्र 3-1 वैसी इस्थिति में आपको भड़ना है जहां पर आपके पुरवजों के नाम पे जमीन है अब हम लोग चलते हैं फॉर्म 3-1 की तरफ तो 3-1 में दो पेज होता है वह पहला पेज जो होता है उसमें आपको देखते होंगे सब चुदा पात कर रहे हैं तो वह 1 आदमी का नाम वहां पर दर्ज होगा और अगर वह सामलात तौर पर दो आदमी गर जोट रहे और बाबा से आप लोगों को प्राप्त होगी बटवारा होगा तो वैसी इस्तिती में आप लोगों का अगर अलग अलग बटवारा होगया तो एक आदमी का वहाँ पे नाम दर्ज होगा लेकिन अगर किसी खत्यान में आपके बाबा का नाम और बाबा के दूसरे भाईयों का नाम और जो बटवारा भी आप लों का हुआ है वो बाबा और बाबा के दूसरे भाईयों के बीच हुआ है आपनों का बटवारा नहीं हुआ है तो ऐसी इस्तिती में वो सामलात रह जाएगी और सामलात की इस्तिती में आपके जो भी जिवित वनसज होंगे जो आपके खांदान में होंगे जिवित वनसज जो रहयत होंगे उनका नाम वहाँ पर दर्ज होगा सब का नाम वहाँ पर दर्ज होगा और वो वंशावली के अनुसार दर्ज होगा जो आप वंशावली बनाईएगा उसी के आधार पर वहाँ पर दर्ज होगा उनका पिता का नाम लिखे है जो इस आदमी का नाम लिखे है जिस रैयत का नाम लिखेगा उनके पिता का नाम उनक कि खत्यान में जाती दर्ज की जाती है आपका नाम दर्ज किया जाता है पिता का नाम दर्ज किया जाता है और निवास अस्थल दर्ज के जाता है आप जब अंचल में जाते होंगे जाती परमानपत्र बनाने तो उसका सत्यापन आपके खत्यान से ही किया जाता है कि आपके प पर जाती आपकी दिखानी परती है कि किस जाती से आप तालुक रखते हैं वो जाती का नाम वहाँ पर दर्ज होगा बहुत सारे केस में ऐसा होगा कि जाओमंदी आपके पुरवज के नाम पर ही काइम है तो पंजी टू जिसको बोलते हैं जाओमंदी पंजी बोलते हैं कि जा पूरवजों के नाम पर जामन्दी चल लए तो आपने पूरवज का नाम वहां पर दर्ज करेंगे उसके नीचे आपका खाता नंबर है खिसा नंबर रकबा है यह सारा डिटेल जो फॉर्म टू पर भरे थे सेम फॉर्म थिरी वन के पहला पेज पर आपको भर देना है पढ़ रहता है पिता का नाम रहता है अस्थाई पता रहता है खाता संख्या खिसरा संख्या रकबा चोहदी और जामन्दी संख्या अगर वो प्रा बटवारा होके आपके नाम से जामन्दी काइम हो गई है तो जामन्दी संख्या दीजिएगा और अगर नहीं हुए तो उस कॉलम को आप खाली छोड़ सकते हैं लेकिन रहियत का नाम पिता का नाम अस्थाई पता खाता खिसा रखबा और चोहदी जो वरतमान चोहदी है ये वहाँ पर आपको दर्ज करना कंपलसरी है वो फॉर्म भर के दर्ज कीजेगा और दर्ज करने के उपरांद नीचे में साइन कीजे आपका मांग करता है वो पेपर वहाँ पर लगा कर आप फॉर्म जमा कर सकते हैं जैसे उस पेपर में आप लोग जानते होंगे कि जैसे खत्यानी जमीन का अगर आप दावा कर रहे हैं तो खत्यानी जमीन आपकी है आपके पुरवजों के नाम पे खत्यान है तो आपको खत केवाला जो आपके नाम पर होगा तो आपके नाम पर है और आप जिवित हैं तो आपको सिर्फ केवाला की चायपर्ती जमा करनी है और अगर आपके पुरवज के नाम पर केवाला है जिनकी मृत्यू हो गई है तो वैसे इस्तिती में केवाला के साथ साथ केवाला के चायपर् परस्तूथ करना है और केवाला की फोटो काउंपई भी परस्तूथ करनी है उसके बाद अगर आपके नाम से लगान रसीद कट रही है या जवामंदी काईम है तो उसका एक परमान उसकी एक छायपरती जमा करनी है हर एक रहियत के पास आधार काड़ होता है और वो आधार काड़ की एक चाहयपर्ती जमा करनी है जैसा कि आप लोगं को पता होगा आमसभा में भी ये सारी चीज बताई गई है कि इस बार जो सर्वे हो रहा है तो सर्वे में खत्यान बनने के बाद एक Card आप लोगों को दिया जाएगा खतियान का अलग-अलग खिसरा याद रखने की आपको ज़रूत नहीं है जैसे आपके पास 10 Plot है तो वो 10 Plot का अलग-अलग नमबर याद रखने की ज़रूत आपको नहीं है एक Card दिया जाएगा जिसको Land Card बोलते हैं भूमी कार्ड बोलेंगे, उस कार्ड में एक यूनिक नंबर रहेगा, जैसे आधार कार्ड में आप लोग देखते होंगे, 12 डीट का एक नंबर रहता है, वैसे ही 14 डीट का एक नंबर रहेगा आपके लैंड कार्ड में, और उस लैंड कार्ड के नंबर से आपके पास जितनी नंबर डालेंगे, सर्वे परकेजा पुर्ण होने के उपराँ, तो आपके पास जतनी जमीन है, जिस जिस राजस Washington में, जिस जिस अंचल में जमीन है, वो सारा डिटेल एक साथ वहाँ पर दिखा देगा, तो ये फादा है इस सर्वे में, कि आपको एक land card भी दिया जाएगा तो आधार card को उस land card से link किया जाएगा जैसे आप लोग खईद बिक्री करने जाते होंगे अभी जमीन तो क्या होता है कि आप किसी की भी जमीन का register कर दीजेगा वो जांच नहीं होता है जांच का कोई परमा ये नहीं लेकिन आप लोग जांते होंगे जहמंदी वी बहुत पलट पलट होता है तो उस चीज की कोई सत्यापन नहीं है कि आपकी जमीन है या आप बिक्री कर रहे है तो उसका उस पे आपका माली काना हक है रहाने हैं बहुत साय लोग क्या करते हैं कि एक बार जमीन बिक्री कर दिये, किसी को केवाला कर दिये, फिर दोबारा उसी जमीन को खत्यान दिखा कर केवाला कर दिये, तो वैसे इस थिती में क्या होता है, कि उसकी जाच बगरा का कोई परमान नहीं है, लेकिन अब जो सर्वे होगा, और सर्वे में जैसे ही आप किसी से reject हो जाएगा आप रेस्टी नहीं कर सकते हैं तो यह सब फाइदा है land card होने का तो इसके लिए आप से आधार card मांगा जा रहा है और आधार card से आपका नाम पिता का नाम data of birth जो भी है वो सारा link किया जाएगा और उससे attach कर दिया जाएगा तो इसके code case की copy आपको समर्पित करनी पड़ेगी और अगर उसकी कोई degree प्राप्त हो गई है आपको कोई decision मिल गया है तो वो decision copy जो आती है वो degree copy भी आपको form के साथ लगा देना पड़ेगा जिससे ये साबित होगा कि हाँ आप इस पे code case लड़के जीते हैं और आपका इस पे मालिकाना हक बन सकता है या नहीं बन सकता है कुछ case आसा होता है जिसमें वारिसान वाली बात आती है वारिसान का मतलब यह हुआ कि जैसे आप लोग समाज में देखते होंगे कि किसी को कोई संतान नहीं हुआ संतान नहीं होने के उपरांत वो किसी को गोद ले लेता है तो अगर रैस्टर्ड गोद लिये हुआ है उसका परमान उसके पास पूर्ण रूप से है तो वो रैस्टर्ड गोद लेने की जो परकिरिया है उसका जो पेपर है वो साथ आपको वहाँ पर परमान लगाना परेगा कि आप उनके वारिस से ये परमानित करना परेगा तभी उनकी जमीन आपको पराप्त होगी तो ऐसा कोई परमान आपके पास है वारिस होने का तो वारिस होने का परमानपत आपको वहाँ पर लगाना है तो ये सारी चीज है जो आपको उस form के साथ उस दस्तावेस के साथ लगा कर जो सर्वे ओफिस है हर अंचल में एक सर्वे ओफिस बना हुआ है आपने अंचल का पता कर सकते हैं जो record room है जिसको अभी लेखरगार room बोलते हैं वहाँ पे सर्वे ओफिस बना है यहाँ पर आपके आप अपना form जमा कर सकते हैं वैसे लोग जो सर्वे ओफिस में नहीं आपाएंगे किसी कारण से जैसे बाहर में रहते होंगे नहीं आपाएंगे या बहुत विर्द आदमी हैं यहाँ पे उपस्तित नहीं हो पाते हैं तो उन लोगों के लिए सरकार का एक provision है कि आप online परक किरिया है यह online परकिरिया भी है DLRS की website पे आप लोग जाएगा Google पे जाएए वहाँ पे DLRS बिहार सर्च कीजिए और सर्च करने के बाद नीचे एक option आएगा के रहे तो द्वारा सौगोषना का परपत्र जमा करने हैं तो आवेदर तो इस तरह का option आता है वहाँ पर क्लिक कीजिए और वहाँ पर registration करना परेगा आपको अपने mobile नंबर से registration करने के उपरांद उसमें खाता नंबर खिसा नंबर आपका नाम जो भी आपके जमीन का ब्योरा है वो सारा वहाँ पर दर्च कीजिए और दर्च करने के उपरांद आपका जो परमान है वो scan copy upload मांगता है व शागे की कारवाई झो भी होती है वो करते हैं तो ये परकिरिया आपको online भी है और offline भी है जैसे आपको सहूलत है वैसा कम आपको कर सकते हैं तो यहीं सारी परक्रिया अभी बर्तमान में आप लों को करनी है कि फॉर्म 2 और फॉर्म 3 वन में आप लोग अपना जो भी जमीन का ब्यूरा है वो भरके सर्वे कारएले को जमा कर दे circumstance इसके आगे कि जोभी परक्रिया होगी परक्रिया के बारे में आप लों को अलग-अलग से विस्तार में बताया जाएगा हर परकिरिया से पहले एक आमसभा करके गाओं के जो आमरायत हैं, आमकिसान हैं उनको सुचना दे दिया जाएगा कि अगले परकिरिया में क्या काम करना है और आप लोगों का क्या दाहित्व है ये सारी चीज उसमें बताई जाएगी तो फिलहाल के लिए आप लोग परपत दो और परपत तीन एक जिसकी समय सीमा आप लोगों को बता दी गई है कि ये कार्ज 20 अगस से शुरू हो चुका है सर्वे की जो परकिरिया है ये पूरे जिला में जो भी 38 जिला है बिहार में ये 38 जिला में प्रारम कर दी गई है और इसका काम 20 अगस से शुरू हो चुका है 20 अगस से लेके 30 सेप्तमबर तक आप लोगों को फॉर्म जमा करने का समय दिया गया है ये 30 सेप्तमबर तक आप लोग अपना-पना जो भी सौगोषना का परपतर है जिसको फॉर्म 2 और 3-1 बोलते हैं ये सौगोषना का परपतर भर के सिविर कारियले में जमा कर सकते हैं या ओनलाइन आवेदन कर सकते हैं दोस्तों अभी आपने देखा मैंने आपको बताया कि किस परकार ये तीनो फॉर्म परपतर 2 परपतर 3-1 और उसके साथ एक और फॉर्म आता है तो कैसे भरना है उमीद करता हूँ अपने पूरी जनकारी समझा होगा तो वीडियो को लाइक शेर कीजिए और इस फॉर्म को भरने के वाद आप अपने नजदी के सिविल में जमा कर दीजे या आप चाहे तो ओनलाइन भी इससे समिट कर सकते हैं ओनलाइन कैसे समिट करना है वीडियो यहाँ मिलेगा उससे जरूर देख लिजे धन्यवाद जैहिंद